Students of CBSE board class tenth class twelfth, बच्चों Grace Marks को लेकर के बच्चों में काफ़ी ज़्यादा डाउट्स हैं कि होता क्या है। देखो बेटा, ये तो आपको पता ही है कि अटेम्प्ट लेने के मार्क्स मिलते हैं, स्टेप्स लिखने के नंबर होते हैं, है ना। मॉडरेशन पॉलिसी CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी गिवन होती है। अब आते हैं grace marks. Grace marks CBSE officially mention तो नहीं करता कि हम देते हैं, बट वो देती है। आप ये आर्टिकल देख सकते हैं, Grace Marks के नियम है। एक विषय में अगर कोई फेल होता है तो बोर्ड के नियमों के अनुसार अगर कोई छात्र किसी एक विषय में टेन परसेंट या उससे कम नंबर से फेल होता है तो उसे ग्रेस देकर पास कर दिया जाता है। अगर कोई दो विषय में फेल है तो फाइव फाइव परसेंट या उससे कम नंबरों से फेल हो तो भी उसे Grace Marks देकर पास किया जाता है। Grace Marks कॉपी चेकिंग के बाद दी जाती है कि अगर थोड़ा बहुत देने से बच्चा पास हो जाता है तो grace marks are also given, ठीक है। तो Grace Marks मॉडरेशन ये लगते हैं। CBSE पाँच से दस मार्क्स, देखो एक और आर्टिकल मैं आपको दिखाती हूँ, पाँच से दस मार्क्स का ग्रेस देती है। इससे ज्यादा अगर चाहिए किसी बच्चे को पास होने के लिए <coughs> तो फिर CBSE फिर वहां पर आपको मान लो कि कोई बच्चा थर्टी थ्री मार्क्स में पास है, अगर आपके फाइव आ रहे हैं, सिक्स आ रहे हैं, तो इसमें आपको Grace Marks अगर मान लो दस नंबर दे भी दे तो ये बच्चा पास नहीं हो पाएगा, है ना। लेकिन अगर कोई बीस ला रहा है, ट्वेंटी ला रहा है मान लो, और सपोज थर्टी थ्री में पास है फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पर देखो बीस आ रहा है, बीस बाईस आ रहा है आपके, तो फिर दस बारह नंबर दे करके आपको पास करा दिया जा सकता है एक सब्जेक्ट में। या किसी के दो सब्जेक्ट में तीन चार नंबर छूट रहे हैं तो दोनों में ही तीन चार नंबर दे करके पास करा दिया जाता है। और ये आप खुद फील करोगे जब आपका रिजल्ट आएगा, you will feel कि आपके मार्क्स बढ़े हैं, ठीक है, मार्क्स बढ़े हैं। अब देखो डिसअपॉइंटमेंट भी कुछ बच्चों को होगी जिन बच्चों की कंपार्टमेंट आएगी। बोर्ड के अकॉर्डिंग अगर आपने लिखा है, आपने कॉपी भरा है, थोड़ा रिलेवेंट आंसर लिखा है, अटेम्प्ट लिए हैं, क्वेश्चंस के स्टेप्स लिखे हैं, पॉइंट वाइज आंसर लिखने की कोशिश की है, तो आपको पास करने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर आपने कॉपी खाली छोड़ दी है, कोई अटेम्प्ट नहीं लिया, you were blank, तो फिर कोई मॉडरेशन पॉलिसी, कोई Grace Marks फिर किसी बच्चे के काम नहीं आ पाता। फिर उन बच्चों की आ जाती है कंपार्टमेंट। बट हालांकि वहां पर भी आपको तीन चांसेस होते हैं। जैसे अभी का जो बोर्ड एग्जाम है उसके एक महीने बाद एक कंपार्टमेंट होगा, उसके अगले साल का जो बोर्ड होगा उसमें सेकंड चांस मिलेगा, और उस बोर्ड वाले बच्चों का जब थर्ड अटेम्प्ट होगा कंपार्टमेंट का, फिर आपका थर्ड एग्जाम होगा कंपार्टमेंट का। सो ऑप्शंस आर देयर, आपको डरने की जरूरत नहीं है, Grace Marks भी मिलेंगे। और copy checking is very lenient, teachers are trying hard कि बच्चे को Grace Marks की नीड ना पड़े और वो कॉपी चेकिंग प्रोसेस से ही पास हो जाए। तो आपने देखा कि किन किन तरीकों से Grace Marks दी जाती है। दीज आर फ्यू आर्टिकल्स जिसके हेल्प से आपको थोड़ी क्लैरिटी मिलेगी। So I wish you all the very best. सारे बच्चे अच्छा करिए, चिंता मत कीजिए, जो भी होगा अच्छा होगा, there is always a way out, है ना। मैक्सिमम बच्चे पास तो हो ही जाएंगे। जिन बच्चों की कंपार्टमेंट आ जाएगी, so nothing to worry, every year some of the student, एक परसेंट स्टूडेंट की कंपार्टमेंट आती है और वो एक परसेंट बच्चा कंपार्टमेंट दे करके फिर क्लियर भी होता है। और यकीन मानो cbse में फेल टर्म तो बेटा है ही नहीं, there is no fail term. Repeat theory करके आता है कि ठीक है आपको तीन चांस भी देती है ना cbse कि आपकी इस बार थ्योरी क्लियर नहीं हुई तो तीन चांस है आपके पास। So don't worry, stay positive. और कहीं पे भी किसी एडमिशन में कंपार्टमेंट के रिजल्ट से कोई दिक्कत नहीं होती, चाहे जेई का ही एग्जाम क्यों ना हो। जिन बच्चों की जेई मेंस क्लियर हो गई है फिर भी उनको फिजिक्स का डर लग रहा है तो डरो मत, वहाँ मॉडरेशन पॉलिसी भी लगेगी, Grace Marks भी दिया जाएगा। सो डरने की कोई जरूरत नहीं है। अगर फिर भी मान लो पास भी हो, सेवेंटी फाइव परसेंट क्राइटेरिया नहीं मीट हो रहा है, तो एक महीने बाद इंप्रूवमेंट एग्जाम में बैठ के देखना। इंप्रूवमेंट एग्जाम में मान लो बोर्ड में जितना आया था उससे कम आ गया तो फिर उससे कोई दिक्कत नहीं है, आपके जो मैक्सिमम जिसमें मार्क्स हो ना वही मार्क्स आपका कैरी फॉरवर्ड होता है। ऐसा भी होता है कई बार कि हम इंप्रूवमेंट देने जाते हैं और मार्क्स घट जाता है, तो उससे दिक्कत नहीं है, आपका जो बेटर मार्क्स है वही आपका अपना मार्क्स है, क्योंकि बेस्ट ऑफ टू आप चूज कर सकते हो। So these are some of the important information regarding your board exam and result. Result आपका मई के फर्स्ट वीक में आने के पूरे के पूरे चांसेस हैं। So let's hope and pray कि आपका रिजल्ट अच्छा जाए, cbse मैक्सिमम सब्जेक्ट्स में मॉडरेशन लगाए और आपको Grace Marks दे और आप बहुत अच्छा स्कोर करो। So stay updated and stay positive.